जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel way of career में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सीआरपीएफ की जो नई वैकेंसी आई है विद ऑफिशियल नोटिफिकेशन। दोस्तों आपको बताएंगे यहाँ पे कि सीआरपीएफ की कांस्टेबल जीडी के पोस्ट पर दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है और दोस्तों रैली जो आपकी वहाँ पे होने वाली है, तो पूरी जानकारी दोस्तों यहाँ पे बताएंगे कि कब आपकी रैली है और दोस्तों क्या इसमें प्रोसेस है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, पूरी जानकारी विद नोटिफिकेशन के साथ आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं official website पे हम हैं और यहाँ पर रिक्रूटमेंट है। और दोस्तों ये दोस्तों आपका यहाँ पे रिक्रूटमेंट जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो रिक्रूटमेंट है वो यहाँ पे देख सकते हैं चार सौ जो कैंडिडेट के लिए ये रैली रखी गई और दोस्तों चार सौ मतलब चार सौ पोस्ट है इसमें। और दोस्तों यहाँ पे जो है लास्ट डेट है वो तीन दस दो हज़ार बाईस है और ये डिटेल आप यहाँ पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो आपके सामने ऑफिशियल नोटिस खुलेगा। जैसे ही दोस्तों ऑफिशियल नोटिस को दोस्तों खोलते हैं तो ये आपके सामने नोटिफिकेशन जो खुल के रेडी हो चुका है। दोस्तों जो ये बीस सितंबर को जो है नोटिस जो है वैसे जारी हुआ था। दोस्तों आपको बता दें अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ऐसे ही लेटेस्ट भर्तियों के बारे में जानना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। दोस्तों बढ़ते हैं आगे, इसमें वैकेंसी किस चीज़ के लिए है देखिए यहाँ पे बताते हैं आपको। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपकी यहाँ पे बात करें कि आपका इसमें सिलेक्शन प्रोसेस और एज वगैरह क्या रहने वाली है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा। दोस्तों यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है आपकी केवल आठवीं पास रखी गई है। और दोस्तों यहाँ पे बता दें आठवीं पास के बाद में जो है आपका यहाँ पे अगर आप दसवीं पास हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों दूसरी बात यहाँ पे एज लिमिट की करें तो अट्ठारह से अट्ठाईस आपकी एज रखी गई है। और दोस्तों एक आठ दो हज़ार बाईस के हिसाब से जिसमें आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन भी मिलेगा एससी और एसटी कैंडिडेट जो हैं उनको। उसके बाद में दोस्तों बात करें मेल कैंडिडेट की, तो मेल कैंडिडेट की हाइट जो है एक सौ तिरपन सेंटीमीटर मांगी गई है आफ्टर रिलैक्सेशन छूट के बाद, है ना। और चेस्ट जो है मिनिमम आपकी चौहत्तर पॉइंट पाँच जो है जो आपकी होनी चाहिए और पाँच सेंटीमीटर आपको फुलानी है। वेट की बात करें दोस्तों तो वेट के बारे में लिख रखा है ten percent less in proportion to the height, यानी कि हाइट के हिसाब से आपका जो वेट है वो होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों बात करें जो आपका सबसे पहले इसमें जो क्या होने वाला है, तो दोस्तों सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद में आपका एग्जाम होगा, ठीक है, मेडिकल एग्जाम होगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप फिजिकल में आपकी रनिंग होगी वो कितनी होगी, पाँच किलोमीटर होगी, जो कि चौबीस मिनट में आपको पूरी करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये आपका, उसके बाद में आपका मेडिकल एग्जाम होगा, ठीक है, यानी कि आपका फिजिकल के बाद में आपका मेडिकल एग्जाम होगा। और दोस्तों इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि टैटू वगैरह जो है वो अलाउड नहीं है। अभी दोस्तों अगर आपको ये फॉर्म अगर लगाना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको साफ साफ दिया गया है कि कैसे आपको कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स जो है लगाने हैं इसमें, क्या दोस्तों आपका रहने वाला है सिस्टम। देखिए आठवीं की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, यानी कि एजुकेशनल सर्टिफिकेट, डॉक्यूमेंट्स आपके आधार कार्ड वगैरह होना चाहिए, एसटी सर्टिफिकेट अगर आप एसटी से हैं तो, उसके बाद मूल जाति आपके पास होना चाहिए, ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपका जो पीईटी पीएचटी के बाद जो आपका रिटन एग्जाम होगा, तो रिटन एग्जाम में देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दिया है कि आपके जो पेपर हैं वो दो होंगे, ठीक है, फर्स्ट पेपर और पेपर सेकंड, तो दोनों पेपर यहाँ पे होंगे आपके। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे बात करें आपकी मेरिट लिस्ट आएगी, उसके बाद में आपका जो है यहाँ पे ये आपका फॉर्म है। दोस्तों अगर ये फॉर्म जो है आप डाउनलोड करना चाहते हैं, ये फॉर्म जो है आपका, इस फॉर्म को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ पे ये नोटिस और फॉर्म ये सब कुछ जो मैं प्रोवाइड वहाँ पे करवा दूँगा, ठीक है। तो आप लोगों को और भी आप बाकी जानकारी मैं यहाँ पे बता देता हूँ उसके बारे में। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको जो है यहाँ पे भरना है, ऑफलाइन ये फॉर्म है। और दोस्तों ये वैकेंसी किसके लिए है ये भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ। ये वैकेंसी जो ये रैली निकली है इसके बारे में देखो यहाँ पे डिटेल से दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये आपकी जो डेट है ये दस दस दो हज़ार बाईस से बाईस दस, यानी कि ये आपका दस अक्टूबर 2022 से 22 अक्टूबर 2022 के बीच में जो ये भर्ती होंगी। और ये दोस्तों कहाँ की हैं, तो दोस्तों बता दूं ये बीजापुर स्टेडियम की हैं, ठीक है। और दूसरी जो दंतेवाड़ा की और सुकमा की जो ये वैकेंसी है, ये वैकेंसियों के नंबर भी दे रखे हैं कि बीजापुर के 128 मेल कैंडिडेट की हैं और दंतेवाड़ा की 144 है, सुकमा की 128 है, टोटल करके ये 400 जो वैकेंसी रहने वाली है। और दोस्तों ये इन जो इलाकों से जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं वो ही यानी कि इस फॉर्म को जो है भर पाएंगे, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ के लिए ये वैकेंसी निकल के आई है। अभी दोस्तों आपके भी स्टेट की जो भी कोई रैली निकल के आएगी तो आपको तुरंत सूचना दे दी जाएगी। तो फिलहाल के लिए आपके लिए इतना ही, ये छत्तीसगढ़ वाले ही इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। पूरी जानकारी मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। बाकी दोस्तों आपको कोई और अगर आपको डाउट रह गया है तो आप लोग जो है कमेंट में पूछ सकते हैं दोस्तों।